छह, सच्चा बालक। बहुत पुरानी बात है। उस समय ना मोटरें थीं, ना रेलें। व्यापारी ऊंट, खच्चर आदि पर सामान लादकर व्यापार करने जाया करते थे। वे लोग काफिला बनाकर यात्रा करते थे, क्योंकि उन दिनों रास्ते में चोर डाकुओं का डर बना रहता था। एक दिन व्यापारियों का एक काफिला जीलान से बगदाद जा रहा था। उस काफिले में अब्दुल कादिर नाम का एक बालक भी था। अचानक उस काफिले पर डाकुओं ने आक्रमण करके सबको लूटना शुरू कर दिया। एक लुटेरे ने अब्दुल कादिर से कहा,
तेरे पास जो कुछ है वह निकाल।
बालक ने अपनी सदरी उतारी और उसका अस्तर फाड़ दिया। सदरी में से खन खनाती हुई अशर्फियां धरती पर आ गिरीं। सभी लुटेरे अशर्फियों को देखकर आश्चर्यचकित रह गए। लुटेरों का सरदार बोला,
लड़के, तू जानता है कि हम तेरी सारी अशर्फियां छीन लेंगे, फिर भी तूने हमें इसका पता बताया।
अब्दुल कादिर बोला, मेरी माँ ने कहा था कि झूठ बोलना पाप है, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। मैंने माँ को वचन दिया था कि मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूंगा। इन अशर्फियों को बचाने के लिए मैं अपनी माँ को दिया हुआ वचन कैसे तोड़ सकता था? क्या उन्हें दुख ना होता? मुझे अशर्फियां छिन जाने की चिंता नहीं है, बस खुशी इस बात की है कि मैंने अपनी माँ को दिया हुआ वचन निभाया। सरदार आश्चर्यचकित होकर बालक को देखता ही रह गया। बालक की बातों का उस पर बहुत प्रभाव पड़ा। उसने सोचा कि एक छोटा सा बालक झूठ नामक पाप से बचने के लिए सच बोल रहा है और एक हम हैं कि पाप पर पाप किए जा रहे हैं। उसने उसी समय अपने साथियों को व्यापारियों का माल लौटाने का हुक्म दिया तथा भविष्य में कभी भी कोई गलत कार्य ना करने का संकल्प लिया।
हमारे चैनल Hope Educational portal को सब्सक्राइब करें। हमारे नए वीडियो की तत्काल सूचना के लिए घंटी के आइकन पर क्लिक करें।